हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्त आज फिर से पांच गो ऐसा स्टॉक लेके आयल बानी जेमे काल्हे के Intraday में, काल्हे बोले के मतलब 23 अक्टूबर के सोमवार के दिन Intraday के अंदर में बहुत अच्छा मूव आ सकता। तो चले के ना देख लेवे के कि उ पांच गो कौन कौन से stocks बा। पांच गो stocks तो बतैबे करेम, एकरा साथ में एगो बोनस शेयर आज के वीडियो में देवे वाला बानी। तो इस वीडियो को प्लीज़ पूरा अंत तक देखें, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो होखे वाला बा। तो दोस्त अभी तक ले भोजपुरी भाषा बोलत रहनी है, कैसन लागत सुने में अच्छा लागता तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे दोस्त सपोर्ट जोन को ड्रॉ करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे प्राइस को रेजिस्टेंस मिला और यही रेजिस्टेंस जोन अब सपोर्ट में बदल गया है। तो यहाँ पे पहला सपोर्ट मिला, फिर दूसरा सपोर्ट मिला और तीसरा सपोर्ट मिला। तीन तीन बार प्राइस सपोर्ट ले चुका है, इसका मतलब बहुत अच्छा सपोर्ट जोन बन चुका है यहाँ पे। तो सपोर्ट पे जब कोई बुलिश कैंडल बनता है तो इसके बाद चांस हो जाता है कि प्राइस ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे दोस्त बहुत अच्छा बुलिश कैंडल बना हुआ है जिसको हम बोल रहे हैं हैमर। हैमर एक बहुत अच्छा बुलिश कैंडल है। इसी के साथ अगर वॉल्यूम भी बढ़ने लगे तो ये ट्रिपल कंफर्मेशन हो जाता है कि इसके बाद प्राइस ऊपर जाएगा। तो नीचे में देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम काफ़ी अच्छा खासा बढ़ा हुआ है, जिससे कि कंफर्मेशन हो जाता है कि प्राइस ऊपर जाएगा। तो इसमें एंट्री प्लान कब करेंगे, तो जैसे ही सोमवार के दिन इसके हैमर का हाई ब्रेक होगा वैसे ही हम लोग बाई साइड की ओर एंट्री बना सकते हैं। हम लोग का फर्स्ट टारगेट कहाँ पे होगा, तो फर्स्ट टारगेट होगा 233 पे। सेकेंड टारगेट कहाँ पे होगा, सेकेंड टारगेट ट्रेल करते जाएंगे, जहाँ तक मूवमेंट जाएगा, जहाँ तक ऊपर जाएगा प्राइस, उसके हिसाब से हम लोग अपना profit बुक करने के बारे में सोचेंगे। तो यहाँ पे हम लोग एसएल कहाँ लगाएंगे, जबकि हमेशा लगाते हैं एसएल, जैसे कि हैमर के लोएस्ट पॉइंट से थोड़ा सा नीचे अपना एसएल लगाएंगे और बाई साइड की ओर ट्रेड इनिशिएट करेंगे। तो चले के गाइज अपन दूसर का stocks पे, जॉन की बा BPCL, Bharat petroleum corporation limited. इनमें कौन सेटअप बना था, तो चले कि ना देखे कि, कि ये में कौन सेटअप बना था। दोस्त इसमें भी वही सेटअप बन रहा है जो पिछला stocks में बना हुआ था। तो यहाँ पे भी वही है, रेजिस्टेंस जोन था, वो रेजिस्टेंस सपोर्ट जोन में बदल गया, इसीलिए तीन तीन बार प्राइस को यहाँ पे सपोर्ट मिला है। तो यहाँ पे भी तो कोई बुलिश कैंडल बनना चाहिए, तभी तो प्राइस ऊपर जाएगा। तो चलिए इसको थोड़ा सा नीचे करके दिखा देते हैं कि यहाँ पे एक्चुअली कौन सा बुलिश कैंडल बना हुआ है। यहाँ पे गाइस बना हुआ है, जूम करके दिखाते हैं, डोजी। यहाँ पे देख सकते हैं ड्रैगन फ्लाई डोजी बना हुआ है और इसके बाद प्राइस ऊपर जाना शुरू कर दिया है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहेंगे कि यहाँ पे वॉल्यूम से कुछ भी कंफर्मेशन देखने को नहीं मिल रहा है, इसलिए यहाँ पे कुछ भी कंफर्मेशन बोलना सही नहीं होगा, क्योंकि वॉल्यूम कंफर्मेशन यहाँ पे नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे भी ट्रेड लेना चाहते हैं तो ड्रैगन फ्लाई डोजी के लोएस्ट पॉइंट को एसएल मानते हुए बाई साइड की ओर ट्रेड बना सकते हैं। टारगेट कितना होगा, तो हम लोगों का सबसे पहले का टारगेट होगा दो तीन सौ पचास पे, सेकंड टारगेट होगा तीन सौ चौवन पे। उसके बाद अगला टारगेट आप मूवमेंट के हिसाब से प्लान कर सकते हैं। तो चले के गाइज अपन तीसरका stocks पे, जॉन की बा अपोलो हॉस्पिटल।
इसमें दोस्त कोई दूसरा सेटअप बन रहा है तो चलिए पहले ड्रॉ करते हैं, उसके बाद बहुत आसानी से आप भी बता सकते हैं कि इसमें एक्चुअली कौन सा सेटअप बन रहा है। सपोर्ट जोन तो बन गया, लेकिन अभी तो एक ट्रेंड लाइन बाकी है, ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ हो चुका है। तो पूरा पिक्चर ड्रॉ होने के बाद आप बहुत आसानी से बता सकते हैं कि यहाँ पे बन रहा है descending triangle pattern. Descending triangle pattern दोस्त एक न्यूट्रल पैटर्न होता है, इसका ब्रेकआउट भी हो सकता है, ब्रेकडाउन मतलब ऊपर भी ब्रेक कर सकते हैं, नीचे भी ब्रेक कर सकता है, ब्रेकआउट भी हो सकता है, ब्रेकडाउन भी हो सकता है। तो इंतज़ार करेंगे, देखेंगे कि ब्रेकआउट हो रहा है या फिर ब्रेकडाउन। वॉल्यूम से दोस्त किसी भी तरीके का कंफर्मेशन नहीं हो रहा है, इसलिए यहाँ पे कुछ भी कहना अभी अच्छा नहीं होगा, सही नहीं होगा। जैसे ही सोमवार के दिन प्राइस का मूवमेंट होगा उसके हिसाब से हम लोग अपना ट्रेड प्लान करेंगे। टारगेट इसमें कितना होता है, तो जितना ये गैप होता है उतना टारगेट होता है। एसएल कहाँ पे होता है, तो पिछला स्विंग एसएल होता है। पिछला स्विंग के बारे में तो आपको कितनी बार बता चुके हैं। तो चले कि अपन चौथा stocks पे जॉन की बा कोल इंडिया। तो कोल इंडिया में दोस्त दूसरा सेटअप बन रहा है। कौन सा सेटअप बन रहा है, ड्रॉ करेंगे तो उसके बाद ही ना पता चलेगा। चलिए पहले इसको ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे भी पहले सपोर्ट जोन ड्रॉ करना होगा। सपोर्ट जोन तो ड्रॉ हो गया, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद ऐसा लग रहा है कि पिछला stocks में जो सेटअप बन रहा था वही सेटअप तो कहीं नहीं बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल वही सेटअप बन रहा है, डिसेंडिंग ट्रायंगल। और डिसेंडिंग ट्रायंगल के साथ में वॉल्यूम के कंफर्मेशन देखा जाए तो वॉल्यूम के हिसाब से कुछ भी बोलना अभी सही नहीं होगा, वॉल्यूम किसी भी साइड इंडिकेशन नहीं दे रहा है। <clears throat> तो सोमवार के दिन जैसा भी प्राइस का मूवमेंट होगा, जैसा वॉल्यूम बोलेगा, उसके हिसाब से हम लोगों को ट्रेल, ट्रेड प्लान करना है। टारगेट पता ही है, पिछले stocks में ही बता दिए हैं। तो एसएल कहाँ पे होगा, तो हमेशा की तरह पिछले स्विंग पे अपना एसएल लगाएंगे। तो पिछला स्विंग क्या होता है दोस्त, यहाँ पे आपको बता देते हैं कि एक्चुअली पिछला स्विंग होता क्या है। स्विंग का मतलब होता है जहाँ से प्राइस मुड़ा हुआ है उसी को हम लोग स्विंग बोलते हैं। मुड़ा हुआ का मतलब जैसे कि देखिए यहाँ से प्राइस ऊपर जा रहा था और मुड़ गया, तो इसका हाईएस्ट पॉइंट पे हम लोग अपना एसएल लगाएंगे अगर सेल साइड की ओर ट्रेड प्लान कर रहे हैं। अगर बाई साइड की ओर ट्रेड प्लान कर रहे हैं तो जैसे कि ये पिछला स्विंग हो गया, यहाँ से मुड़ा हुआ है, तो इससे लोएस्ट पॉइंट से थोड़ा सा नीचे हम लोग अपना एसएल लगाएंगे। तो यही होता है पिछला स्विंग। चले के गाइज अपन पांचवा stocks पे, जॉन की बात परसिस्टेंट। तो इसमें देखते हैं कि कौन सा सेटअप बन रहा है। इसमें लग रहा है कोई दूसरा सेटअप बन रहा है, दूसरा तो नहीं है, वही है पर उल्टा बन रहा है। सब में डिसेंडिंग ट्रायंगल था, इसमें असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है और परफेक्ट तरीके से बन रहा है। देखिए कितनी अच्छे तरीके से प्राइस ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस मिला, फिर सपोर्ट मिला, फिर रेजिस्टेंस मिला और फिर यहाँ पे टच नहीं किया। तो इससे ये नहीं है कि परफेक्ट नहीं बन रहा है, थोड़ा आसपास भी हो तो भी उसको परफेक्ट माना जाता है। यहाँ पे कोई भी परफेक्ट शेप का नहीं बनता यहाँ पे, इसीलिए।
तो दोस्तों इसका भी वॉल्यूम से कुछ भी कंफर्मेशन देखने को नहीं मिल रहा है, इससे अभी कुछ भी कहना सही नहीं होगा। जैसे ही सोमवार के दिन इसका प्राइस का मूवमेंट होगा, ब्रेकआउट करता है या फिर ब्रेकडाउन करता है, उसके हिसाब से हम लोगों को ट्रेड प्लान करना है। टारगेट तो पता ही है, ये जितना गैप हो उतना टारगेट होगा। एसएल कहाँ पे होगा, पिछला स्विंग एसएल होगा, बस उसके हिसाब से हम लोग को ट्रेड प्लान करना है। तो चले के गाइज अपन एक बोनस stocks पे जो उनकी वीडियो के शुरू में बताए हैं, जो कि आज छठा stocks है। तो इसमें बोनस कौन सा है? बोनस गाइज ये बा एमे के कि सबसे पहिल का ई देखिए कितना अच्छा पैटर्न बन रहा है, कितना अच्छा सेटअप बन रहा है। प्राइस को कितना बार रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा, एक दो तीन चार पाँच बार, और पाँच पाँच बार जब इसको रेजिस्टेंस मिल रहा है ना, इसका मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है। जब बहुत ज़्यादा अच्छा रेजिस्टेंस जोन होता है ना, तो इसका ब्रेकआउट होता है ना, तो उतना लंबा मूव देता है, मतलब उतना ज़्यादा profit, उतना ज़्यादा पैसा ही पैसा होगा। तो दोस्तों इसका इंतज़ार करना है कि कब ब्रेकआउट होगा। हो सकता है कि सोमवार के दिन ब्रेकआउट दे दे, और जैसे ही ब्रेकआउट देगा वैसे ही हम लोग बाई साइड की ओर ट्रेड प्लान कर सकते हैं। इसमें profit होने का बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि प्राइस काफ़ी ज़्यादा समय से इस रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है, काफ़ी बार ट्राई कर रहा है इससे बाहर निकलने का। तो जब भी बाहर निकलेगा तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से दौड़ेगा। तो ये एक बोनस stocks है जिसमें काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट आने का, या तो सोमवार को आ जाए या फिर मंगलवार को आ जाए या फिर जिस दिन भी आए, जिस दिन आएगा उस दिन बहुत अच्छा मूवमेंट दे के जाएगा, उस दिन बहुत अच्छा profit देगा। तो इसलिए वॉल्यूम के साथ आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर वॉल्यूम नहीं होगा, ब्रेकआउट होगा तो भी ट्रेड प्लान नहीं करना है। अगर वॉल्यूम होगा तभी वो रियल ब्रेकआउट होगा, अगर वॉल्यूम नहीं है तो फेक ब्रेकआउट भी हो सकता है, इसलिए संभल के ट्रेड प्लान करना है। तो इसीलिए हर वीडियो में, हर stocks में हम आपको वॉल्यूम का कंफर्मेशन बताते चले हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में भोजपुरी भाषा में थोड़ा सा बोले हैं, जिससे कि आपको थोड़ा अच्छा लगे, हो सकता है अच्छा लगा हो, हो सकता है ना भी लगा, तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अच्छा लगा है या फिर नहीं। अच्छा लगने के साथ ही साथ आपको उसमें समझ में आ रहा था कि नहीं, क्या बोल रहे हैं, या फिर नहीं आ रहा था, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर समझ में आ रहा होगा और अच्छा भी लग रहा होगा तो पूरा वीडियो भोजपुरी भाषा में बहुत आसानी से बना सकता नहीं, तो ऐसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोगों का जैसा रिव्यू होगा उसके हिसाब से हम अगला वीडियो बनाएंगे। तो चलो तनी फिर बिहान मिले अपन नया वीडियो में।